अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में बनाएंगे chocolate milk cake. आप इसे tres leches cake भी कह सकते हैं। घर में कोई भी दावत हो या फिर बर्थडे पार्टी, ये केक एक परफेक्ट डिज़र्ट है। इस केक की ख़ास बात यह है कि लिटरली एक मिनट के अंदर इस केक का बैटर बन जाएगा विदाउट एनी मशीन और विदाउट एनी स्पेशल इंग्रेडिएंट। लेकिन केक बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बेक होगा, जिसे हम बेक करेंगे विदाउट ओवन पतीली में। तो है ना बहुत ही आसान और मज़ेदार सी रेसिपी। तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मोल्ड रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक ग्लास की बेकिंग डिश। ये ओवन प्रूफ है। आप अगर चाहें तो इसकी जगह कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो। अब हम सबसे पहले इसे ऑयल से ग्रीस करेंगे और देन हम इसमें प्लेस करेंगे बटर पेपर। आपके पास अगर ना अवेलेबल हो तो आप सिंपल इसे ऑयल से ग्रीस करके इसमें मैदा डस्ट कर लीजिएगा। अब हम इसे एक साइड पर रखेंगे और अब हम बनाएंगे एक मिनट में बनने वाला केक का बैटर। तो सबसे पहले बाउल में शामिल करेंगे
एक अंडा, जो कि रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए।
साथ ही ऐड करेंगे हाफ कप दूध। अगेन दूध भी आपका रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। इसके बाद शामिल करेंगे कुकिंग ऑयल वन फोर्थ कप। अब हम इन्हें मिक्स करेंगे सिंपल विस्क की मदद से, जो कि हर एक किचन में बहुत ही इजीली अवेलेबल है। इस केक की ख़ास बात यह है कि बस आपने स्टेप बाय स्टेप इंग्रेडिएंट्स को ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है और बस देखते ही देखते केक का बैटर रेडी हो जाएगा। तमाम इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें शामिल करेंगे थ्री फोर्थ कप पाउडर्ड शुगर। साथ ही ऐड करेंगे half cup cocoa powder. Chocolate essence add करेंगे हाफ टी स्पून। आप अगर चाहें तो इसकी जगह वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून और बेकिंग सोडा शामिल करेंगे हाफ टी स्पून। चुटकी भर नमक भी शामिल करेंगे टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए। लास्ट में इसमें शामिल करेंगे मैदा एक कप। मैदे को मैंने अच्छे से दो से तीन मरतबा छान लिया था। आपने भी छानने के बाद यूज़ करना है ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ वगैरह ना रहें। अब हम अगेन सिंपल विस्क की मदद से इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जिसको ऐड करने से कि आपका केक हंड्रेड परसेंट सॉफ्ट और मॉइस्ट बेक होगा। क्योंकि अभी तक आपने वीडियो को स्किप किए बगैर वॉच किया है तो ये आपके लिए एक स्पेशल टिप है। अब हम इसमें शामिल करेंगे हाफ कप गर्म पानी और अगेन हम तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आपके लिए एक स्पेशल टिप है। पानी आपने इसी स्टेज पर शामिल करना है और गर्म ही शामिल करना है। इससे आपका केक सुपर मॉइस्ट और सॉफ्ट बेक होगा।
इस स्टेज पर आप इस chocolate cake के बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, कितना सिल्की स्मूथ तैयार हुआ है विदाउट एनी स्पेशल मशीन और स्पेशल इंग्रेडिएंट। अब हम केक का बैटर पोर कर देंगे मोल्ड में और इसे हम बेक करेंगे विदाउट ओवन कढ़ाई में। यहाँ पर मैंने कढ़ाई को प्री हीट कर लिया था। इस केक को हम बेक करेंगे 20 से 25 मिनट्स के लिए। ये आपकी फ्लेम के अकॉर्डिंग है कि आपका केक कितनी देर में बेक होगा। जब तक केक बेक हो रहा है जल्दी से जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें मज़ीद इसी तरह की मज़ेदार सी रेसिपीज़ के लिए। और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर से कीजिएगा। यहाँ पर हमारा केक बेक हो चुका है। अब हम इसे निकाल कर काउंटर टॉप पर रेस्ट देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए ताकि ठंडा हो जाए। जब तक केक ठंडा हो रहा है हम तैयार कर लेते हैं केक के लिए बहुत ही मज़ेदार सा चॉकलेट मिल्क। तो इसके लिए बाउल में शामिल करेंगे half cup chocolate syrup. Then हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप कंडेंस मिल्क। ये होममेड है और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर मौजूद है, अगर देखना चाहें तो ज़रूर से वॉच कीजिएगा। और then हम इसमें लास्ट में शामिल करेंगे दो कप दूध। यहाँ पर मैं फ्रेश मिल्क यूज़ कर रही हूँ और दूध आपका अच्छे से ठंडा होना चाहिए। अब हम तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार सा चॉकलेट मिल्क हमारे केक को सोक करने के लिए रेडी है। यहाँ पर हमारा केक अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसे डी मोल्ड करेंगे, इसका बटर पेपर रिमूव करेंगे और अगेन हम इस केक को इसी मोल्ड के अंदर रख देंगे। Then हम टूथपिक की मदद से इस केक में होल करेंगे ताकि चॉकलेट मिल्क जब हम पोर करें तो केक बहुत ही अच्छे से इसे सोक कर ले। यहाँ पर आप केक भी देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी लग रहा है। यकीन माने कि बहुत ही ज़बरदस्त बेक हुआ था। अब हम तैयार किया हुआ चॉकलेट मिल्क पोर कर देंगे केक में और इसे हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। मीनवाइल हम तैयार कर लेते हैं इसके लिए मज़ेदार सी क्रीम। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कप के बराबर व्हिपिंग क्रीम। ये अच्छे से चिल्ड होनी चाहिए। इसे हम एक मिनट के लिए अच्छे से बीट करेंगे और then हम इसमें शामिल करेंगे कोको पाउडर टू टेबल स्पून और अगेन हम इसे सात से आठ मिनट के लिए मीडियम से हाई स्पीड पर बीटर की मदद से बीट करेंगे ताकि सॉफ्ट पीक्स आ जाएं। क्रीम हमारी अच्छे से विप हो चुकी है और यहाँ पर हमारे केक ने अच्छे से दूध को सोक कर लिया है। अब हम विप की हुई क्रीम को डाल देंगे केक के ऊपर और सिंपल स्पैचुला की मदद से हम इसे लेवल कर लेंगे। चॉकलेट सिरप की मदद से हम इस तरह से इस केक के ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस केक को डेकोरेट कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो इसे पार्टीज़ वगैरह पर सर्व करें, दावतों पर सर्व करें। हर एक ओकेजन के लिए ये एक परफेक्ट डिज़र्ट है। अब अगर आप चाहें तो इसे राइट अवे भी सर्व कर सकते हैं और अगर बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा। जब अच्छे से ठंडा होगा तो हम इसे सर्व करेंगे।
केक को सर्व करते वक्त भी आप साथ चॉकलेट मिल्क सर्व कर सकते हैं मज़ीद इस केक के टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। मैं हाजिर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। टिल then मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।